पहले कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स हैं सर, कैसे रीड करना चाहिए इन्हें?
HDFC बैंक पहली बार इतिहास में, मेरे कितने सालों का 1993 से अब तक के इतिहास 30 साल का हो चुका है।
तीस साल।
पहली बार HDFC बैंक या किसी भी बैंक के रिजल्ट को पढ़ने समझने में मुझे इतना समय लगा, <laughs> और ये सब करने के बावजूद भी मुझे ऐसा लगता है कि जितना मैं इन रिजल्ट को पढ़ने के पहले विद्वान था उतने ही अब भी हूँ। <laughs> मेरे ज्ञान में कोई बढ़ोतरी नहीं है।
कोई ज़रूरत नहीं।
मतलब इतने एडजस्टमेंट, इतने सारे मर्जर के बाद के पहले रिजल्ट से समझ के बाहर है कि भाई मतलब कि इस रिजल्ट को कैसे देखा जाए, अच्छा देखा जाए, खराब देखा जाए, लेकिन क्या अच्छा है क्या खराब है पहले बता दूं, ठीक है।
Yes sir.
ओवरऑल रिजल्ट मिक्स है, इसमें कोई डाउट नहीं। मुनाफा उम्मीद से बेहतर है, इसमें कोई डाउट नहीं, ठीक है। लेकिन बेहतर क्यों है, अब उसके कारण में जाएंगे तो आपको लगेगा कि अच्छा इस कारण से बेहतर, ये तो मजा नहीं आया, अदर इनकम बढ़ी है, टैक्स कम जा, जा रहा है, प्रोविजनिंग कम की है, तो इस वजह से आपका मुनाफा बेहतर है। तो ये तीनों ही कारण ऐसे नहीं जिससे आप अच्छा मुनाफा चाहते हैं। आप मुनाफा कब अच्छा चाहते हैं कि आपके नेट इंटरेस्ट इनकम बढ़े, नेट इंटरेस्ट मार्जिन बढ़े, एसेट क्वालिटी सुधरे। दूसरा नेगेटिव ये कि एसेट क्वालिटी कंबाइन होकर थोड़ी सी जो आई है वो थोड़ी सी हल्की कम होते हुए आई है। तिमाही दर तिमाही ग्रोथ और नेट लेवल पर एनपीए हल्के से बढ़े, बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन HDFC के लिए मर्ज होने के बाद पहली एसेट क्वालिटी अगर थोड़ी सी कमज़ोर होकर आती है तो लोगों को ये चिंता होती है कि भाई किसकी खराब हुई है, ये कैसे पता चले, दोनों के HDFC लिमिटेड की खराब थी या HDFC बैंक की खराब थी, करेक्ट?
करेक्ट,
क्योंकि इकोनॉमी में तो अभी ऐसे कोई साइन नहीं है कि आपके एनपीए बढ़े, तो फिर बढ़ क्यों रहे हैं, ये दूसरा। अब आइए तीसरी चीज, मार्जिन्स। अब मार्जिन्स इन्होंने चार तरह के मार्जिन दिए अलग अलग, हर आदमी अपने अपने हिसाब से मार्जिन लेके चलता है। मैनेजमेंट का गाइडेंस था 3.7 3.8% के आसपास का। अब कोर मार्जिन कुछ अलग है, एडजस्टमेंट मार्जिन अलग है, लोकल ब्रोकरेजेस कोई अलग मार्जिन पकड़ रहे हैं, विदेशी ब्रोकरेजेस कुछ अलग पकड़ रहे हैं। तो हमने देखा कि किसने ज़्यादा मार्जिन, जितने लोगों ने ज़्यादा पकड़े वो 3.4% के। तो हम 3.4% को अगर मार्जिन को मानकर चलें तो अनुमान से थोड़े से कम है। हालांकि मैनेजमेंट ने कहा कि जो लोअर गाइडेंस हमने दिया था उसी पर मार्जिन आया, उसको हम मेंटेन करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, मैनेजमेंट की कमेंट्री के बाद भी बहुत तस्वीर साफ नहीं हो रही है कि एग्जैक्टली कैसे नंबर्स पढ़ा जाए। अब रहा स्टॉक के परफॉर्मेंस का सवाल, तो स्टॉक में लोगों को मेरे को लगता है कि ये जो ठंडा रहा है इसकी वजह ये है कि लोग ये देखना चाहते हैं कि मर्ज एंटिटी होने के बाद कंपनी को कैसे समझे, और मुझे नहीं लगता कि एक दिन में उनको ये समझ में आएगा। इन नतीजों को, मैनेजमेंट के कमेंट्री को ढंग से पढ़ना समझना, दो बार तीन बार सुनना पड़ेगा, तब जाके समझ में आएगा कि एग्जैक्टली क्या होने वाला है।
इतना नहीं है। तब जाके आएगा।
सो स्टॉक इसीलिए ठंडा रहा है और ठंडा ही रहेगा। रिजल्ट के पहले थोड़ा ठंडा था, हो सकता है मार्केट के मूड और रिजल्ट के बाद थोड़ा एक बार हल्की फुल्की शॉर्ट कवरिंग आए, बढ़ जाए, बढ़कर ऊपर आएगा, आपको तुरंत दे देना है।
समझ गया, बढ़कर ऊपर आएगा तुरंत दे देना।
Thank you. हाँ, ऊपर के रेंज पे देना है और नीचे अगर फ्लैट खुले नीचे आए तो लेना है।
हाँ
और वो मैं लेवल आपको बता देता हूँ कहाँ लेना है और कहाँ बेचना है, एकदम परफेक्ट लेवल नोट करके रख लो। इस रेंज पे आए तो लेना है देना दोनों करना ही करना है। कहाँ लेना है, 1480 और 1510, ये दो लेवल है जहाँ पर HDFC बैंक आएगा तो ले लेना, किसी के इन्विटेशन का इंतजार मत कीजिएगा।
ठीक है।
चौदह सौ
फ्यूचर्स के लिए चौदह सौ अस्सी पंद्रह सौ दस।
ठीक है।
ठीक है?
ज़्यादा नीचे नहीं है यहाँ ज़्यादा घटेगा नहीं।
नहीं ज़्यादा घटेगा नहीं। एक से दो परसेंट का मूव है आइदर साइड।
ज़्यादा नहीं।
अगर पहले ऊपर खुल के ऊपर पहुँच गया तो दिन में वापस प्रॉफिट बुकिंग भी आ जाए कोई बड़ी बात नहीं है। ये तो अगर मार्केट का मूड आज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अच्छा है इसलिए ऊपर के चांस ज़्यादा भी हैं।
Got it
ऊपर 1550 1565 यह है thank you trading profit book किया। ये रिजल्ट ऐसे नहीं कि मेरे पास में HDFC बैंक है तो मैं बेच के निकल जाऊँ कि नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए बेकार रिजल्ट है। और अगर मेरे को लेना है HDFC बैंक तो ये रिजल्ट ऐसे नहीं कि मैं अभी का भी लूंगा।
गॉट it
result आ गए और यही तो रिजल्ट चाहिए थे। तो मेरे लिए HDFC बैंक के रिजल्ट आए नहीं आए गए आके चले गए फर्क नहीं पड़ता। तो मेरा डिसीजन अभी भी पेंडिंग है एक तरह से। अगर मुझे नया पैसा डालना है या मेरे पास पैसा है तो बेचना है। तो इस तरह के रिजल्ट है HDFC बैंक के।
ठीक है गॉट it sir
बहुत इंटरेस्टिंग मजा आया लेकिन कभी कभी हमको भी हमारे वो नॉलेज को
ऐसी गुगलीज आनी चाहिए।
हाँ हाँ तभी मजा आता है ना वो पढ़ने समझने का मजा तो तभी आता है।
तभी आता
हमेशा सीधे सीधे रिजल्ट आ जाए सीधे समझने तो बात ही क्या है।
हम्म ठीक है।
जी।